हेलो अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे ही होंगे। तो बहुत दिनों बाद मुलाकात हो रही है, इधर बीच कोई भी क्लिप नहीं बन पा रही थी। तो अभी मॉर्निंग का सात बज रहा है और जिया का आज से एग्ज़ाम स्टार्ट है। तो बस जिया अपना पढ़ भी रही है, उसका नाश्ता रखा हुआ है, तो दोनों काम एक साथ हो रहा है। तो सुबह से ना फिर कोई भी क्लिप नहीं बन पाई, दोनों बच्चों का एग्ज़ाम चल रहा था ना, तो अच्छा नहीं लग रहा था कि मैं वीडियो बनाऊं, तो क्लिप नहीं बन पा रही थी। और अभी रात का टाइम है, यानी कि सात सवा सात हो रहा था और हम लोग के यहाँ ना लाइट नहीं है, क्योंकि दो दिन से ना इतना लाइट परेशान कर रहा था, बार बार कट भी जा रहा था। और ना शॉर्ट, जो शॉर्ट सर्किट होता है, जो चुटर पुटर चुटर पुटर आवाज़ आता रहता, तो वैसा हो रहा था। लेकिन आज तो बहुत भयंकर वाला हुआ। तो उसके बाद हम लोग जल्दी से बस एक अच्छा काम किए कि तुरंत ना हम लोग मेन स्विच ऑफ कर दिए, नहीं तो आज सही बात है कि घर में आग लग जाती है। अगर मान लीजिए बाई चांस अगर हम लोग घर में नहीं होते तो तो बहुत बड़ा नुकसान हो जाता। लेकिन हाँ, अल्लाह ताला का शुक्र है कि हम लोग घर ही में थे। तो यहाँ पे भैया आए तो वो देखे ना, तो वो बताए कि वो जल गया था, तो ये कहिए कि सही टाइम पे ऑफ हो गया था। तो ये है यहाँ पे ना कि एक बार कॉल करिए तो आ जाते हैं बनाने के लिए। तो बस यहाँ पे बन गया है, बन गया है क्या वो मेन वो कर दिए हैं, यानी कि डायरेक्ट कर दिए हैं। वो जो मेन वाला जो था ना वो जल गया है, तो उसे चेंज करना पड़ेगा। तो आपको तो पता ही है कि यहाँ का काम कितना धीरे धीरे होता है। हम लोग चार महीने से बैठे <laughs> तो उससे ही अंदाज़ा लगा लीजिए कि इतना जल्दी काम होने वाला नहीं है। और ये है नेक्स्ट मॉर्निंग का हमारा जो वीडियो है ना, ये दो तीन दिन का क्लिप जो मैं छोटा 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 जो शूट करी थी वो आज आप लोग के साथ शेयर कर रहे हैं, क्योंकि आप लोग को रीज़न पता ही है कि दोनों बच्चों का एग्ज़ाम चल रहा था। और जीसू का सबसे ज़्यादा मुझे टेंशन था, क्योंकि उसका बोर्ड एग्ज़ाम था, तो उस पर मैं कोई भी लापरवाही नहीं कर सकती थी, इसीलिए। तो बस यहाँ पे बच्चे भी चले गए हैं स्कूल, सब लोग स्कूल चले गए हैं। और ये अभी घर ही में है, अभी घर में मतलब कि दूध <laughs> लेने के लिए गए हैं। तो उसके बाद मैं ना तुरंत अपना काम स्टार्ट कर दी। और एक आप लोग के लिए गुड न्यूज़ है कि हम लोग के घर का काम ना कंप्लीट हो गया है, बस वो लास्ट में ना सिर्फ पंखा चेंज करना है। तो हम लोग चाहते तो सामान अभी से पैक करना स्टार्ट कर सकते थे और एक दो दिन में शिफ्ट हो जाते, लेकिन मैं बहुत बड़ा फ़ैसला इसमें ले रही हूँ कि बच्चों का एग्ज़ाम चल रहा है, तो बच्चों के एग्ज़ाम में कोई भी मैं लापरवाही नहीं करना चाहती। और आप लोग भी बोल रहे थे कि दी पहले बच्चे हैं, उसके बाद फिर बाकी का है। तो जिया तो यहाँ पे तैयार है, क्योंकि जीसू का तो एग्ज़ाम ख़त्म हो गया है। जिया बोल रही है कि आप लोग शिफ्ट करिए, हम कुछ नहीं करेंगे, हम पढ़ाई करेंगे। लेकिन वो तो बच्चा है ना, वो भले ही कितना भी बोल रही है कि हम पढ़ेंगे ये करेंगे, लेकिन जब सामान शिफ्ट होने लगेगा ना तो उसको जगह भी नहीं मिलेगी कि वो पढ़ सके। और इतना साल हम लोग यहाँ पे रहे हैं तो एक हफ़्ता और सही। तो मैं यही अपना डिसीजन ली हूँ कि एक हफ़्ते बाद हम लोग शिफ्ट करेंगे, जब जिया का एग्ज़ाम ख़त्म हो जाएगा और उसके बाद। तो यहाँ पे जो छोटा-मोटा जो काम है ना वो मैं अपना ख़त्म कर रही हूँ। मेन क्या होता है ना, जब जब ट्रक आती है ना जब सामान लोड कराने के लिए, तो ये लोग इतना ज़्यादा हड़बड़ा जाते हैं ना कि फिर आपको मौका भी नहीं देते हैं कोई चीज़ सोचने के लिए, काम करने के लिए। तो यहाँ पे ना मैं ऊपर से जितना भी मेरा सूटकेस था सब उतार लिए हैं और सोच ये रहे थे कि जो जो थोड़ा सा हैवी वर्क के जो भी मेरे साड़ी सूट वूट जो भी है तो उसे क्या करेंगे ना सूटकेस में कर देंगे ताकि वो मिक्स ना हो, क्योंकि हम लोग चादर में ही सारा बांधने वाले हैं तो कोई भी कुछ ख़राब ना हो इसीलिए। तो यहाँ पे फ़िलहाल जितना सूटकेस में अट रहा है उसे अटा अटा के और बंद करके एक जगह रखते जाएंगे। और रोज़ ना जो भी गट्ठर बांधने वाला भी है वो गट्ठर बांधने वाला भी काम स्टार्ट करेंगे, प्लस फ्रिज वाला काम करना है मुझे, जैसे कि घी निकालना है, फ्रिज खाली करना है, फ्रिज साफ़ करके रखना है। और कुछ तो अभी आ, समझ में नहीं आ रहा है कि काम स्टार्ट कहाँ से करें, इतने दिन से तो परेशान थे। और मैं ये कोशिश कर रही थी कि ऐसा भी ना हो कि जिया के पढ़ाई का कोई नुकसान हो जाए, तो इसीलिए ना कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि एक्स्ट्रा इधर उधर का क्या क्या काम करें, ये नहीं समझ में आ रहा। तो एक सूटकेस को ना पैक करके रख दिए हैं और दूसरा भी जितना बचा था वो साड़ी रख दी है। और अब क्या करें ना कि अलमारी में से जितना भी मेरा साड़ी उड़ी था वो निकाल के और इसमें रखते जाएंगे। तो धीरे धीरे काम करेंगे तो जैसे अचानक में ज़्यादा लोड नहीं होगा। और आज मैं सोच रही थी ना कि जितने भी पर्दे उर्दे हैं ना, पर्दे भी धो के रख दें। और सोफ़ा का कवर तो बहुत पहले <laughs> ही धो के रख चुके हैं, लेकिन हाँ पर्दा उर्दा सोच रहे थे कि धो दे, फिर नहीं हटाए, क्योंकि हम लोग क्या ना ठंड बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है, तो पर्दे से थोड़ा सा राहत है क्योंकि मोटा पर्दा है ना, तो अभी सब हटा उटा देंगे। और मान लीजिए एक आध दिन में कोई आ गया तो अच्छा नहीं लगेगा, एकदम ही सूना सूना सा हो जाएगा। और घर ना जब पूरा काम हो गया है, पेंटिंग हो गया है, तो वो वाला जो नया वाला है बहुत प्यारा लग रहा है बहुत। और जीसू गया तो बोला मम्मी बहुत अच्छा लग रहा है, चल चलिए ना जल्दी से सामान शिफ्ट कर लेते हैं। हम बोले नहीं अभी नहीं, जिया का एग्ज़ाम ख़त्म होने के बाद ही तब जाएंगे। तो ये, और आप लोग बताइएगा कि मेरा डिसीजन कैसा, सही है या गलत है। तो बस यहाँ पे सूटकेस जितना भी था वो पैक करके रख दिए हैं और एक अभी ये ना खाली है, तो इसमें क्या करेंगे, ये इतना इन लोगों का जो भी पैंट शर्ट जो भी आयरन करके रखा हुआ है वो रखेंगे। और सोच ये भी रहे थे ना कि सूटकेस हम लोग कार से ले लेके जाएंगे, जितना भी हल्का फुल्का जो जो सामान है ना तो वो हम लोग कार से ले लेके जाएंगे और इसको अलमारी में रख रख के और फिर सूटकेस ले आएंगे, ऐसा भी कर सकते हैं। और नहीं होगा तो फिर गट्ठर बांध बांध के भी ले जा सकते हैं। तो बहुत बड़ा बहुत काम है अभी ना, सोच सोच ऊपर से ठंडी का भी थोड़ा सा वो है कि ठंड में ना शरीर काम नहीं करता है और भी आलस होता है, लेकिन नए घर का एक उत्साह है।
तो हो सकता है कि सब लोग काम कर लें। तो यहाँ पे ना चेयर मैं घुमा के रखी हूँ और उधर साइड में सूटकेस रख दिए हैं, क्योंकि चेयर पे ही गट्ठर बांध के रखेंगे जो भी छाटे उटेंगे ना, जैसे कि छाटना नहीं है, जो अलमारी अलमारी खाली होगी, दोनों अलमारी खाली करना है और बक्सा खाली करना है, दीवान खाली करना है। तो ये बोले ना कि गट्ठर बना बना के और इसी चेयर पे और एक के ऊपर एक के ऊपर एक करके रख दो, क्योंकि वो जो गाड़ी वाले भैया आएंगे ना तो वो आधे एक घंटे के लिए आएंगे और तुरंत हम लोग को फिर सामान शिफ्ट भी करना है। तो पहले से रेडी रहेगा तो अच्छा ही है ना, तो एक घंटे में क्या क्या होगा, दोनों तरफ फिर ध्यान देना पड़ेगा। यहाँ से सामान ढो के जैसे लेके जाना पड़ेगा, फिर वहाँ पे रखवाना पड़ेगा, तो ऐसे करना पड़ेगा हम लोग को। और एक बार में हम लोग का सामान जाने वाला भी नहीं है, कुछ सामान यहाँ नए घर में जाएगा, कुछ तो हम लोग के अपने जो नए घर है, कितना नया घर है, तो अपना वाला जो है वहाँ पे भी डालना है। तो यहाँ पे शाम का टाइम है और उस दिन जो आप लोग देखे थे ना कि मैं ब्लैंकेट निकाली थी तो उसमें ना बहुत ज़्यादा स्मेल आ रही थी, तो ये ओढ़ नहीं पा रहे थे। तो ये जो वाइट वाला जो ब्लैंकेट है ये फिर से निकल गया था। तो यहाँ पे जो कवर था वो निकाल के कवर हम धो चुके थे और ब्लैंकेट को धूप में भी दिखा चुके थे। तो इधर बीच यही वाला ये ओढ़ रहे थे, तो मैं सोची कि अब ना ठंड बहुत ज़्यादा, ठंड ना गलन हो रही है, तो मैं सोची लाओ चेंज कर ही देते हैं, जब सब कुछ धुल चुका है और धूप भी दिख चुका है तो फिर उसको लगा ही देते हैं। तो कवर लगा दिए हैं। और यहाँ पे मैं अपने लिए सॉक्स ढूंढ रही थी, बहुत ठंडा लग रहा है पैर में, पता नहीं क्यों बहुत ज़्यादा ना <laughs> गलता रहता है। और हम लोग इधर अब रूम वूम में इधर है ही, आना जाना उतरना रहता है, तो पैर में पहले सॉक्स पहन लेते हैं। तो यहाँ पे ढूंढ रहे हैं, लेकिन ना एक तरह का सॉक्स नहीं मिला है, सब जितना भी मिला वो अलग-अलग मिला है, तो वही बस ढूंढ रहे हैं। तो जिया भी आ गई मेरी हेल्प <laughs> करने के लिए और यहाँ पे सॉक्स मिल चुका है, तो बस सॉक्स पहन लेते हैं चल के। और जिया भी मार्केट गई थी मेरे लिए गिफ्ट लेने के लिए, बर्थडे गिफ्ट। आप लोग मुझे ना दो दिन से बर्थडे के लिए विश कर रहे हैं, तो मेरा बर्थडे ना ट्वेंटी टू को है, तो ट्वेंटी टू को आप लोग दिल खोल के विश करिएगा। तो जिया गई थी मेरे लिए गिफ्ट लेने के लिए, तो मेरे लिए लेकर आई है समोसा। तो दो ही समोसा लेकर आई थी, तो मैं जीसू से बोली कि तुम भी खा लो एक, तो बोला नहीं मम्मी मेरा मन नहीं कर रहा है। तो एक जिया खाएगी और एक मैं खाऊंगी समोसा। तो बस चलते हैं। और पूरा घर देख देख के ना और भी ज़्यादा मुझे उलझन हो रही है ना, घर फैला फैला सा लगता है तो अजीब सा वो होता है। तो बस यहाँ पे चलते हैं और सॉक्स पहन लेते हैं, फिर समोसा गर्मा गर्म खाते हैं। और एक एक समोसे में क्या होने वाला है, तो मैगी बनेगा अभी। जी हम बोल रही थी कि मम्मी प्लेन वाला मैगी बना ले जो तुरंत दो मिनट में बन जाता है, ये वही वाला है, कोई झंझट वाला नहीं, तो वही बनाएगी अभी।
तो यहाँ पे सॉक्स पहन चुके हैं और चलते हैं समोसा खाते हैं। समोसा ना जब उसकी जो महक होती है ना वो फिर उसके बाद बर्दाश्त नहीं होता, ऐसा लगता है बस खा ही लो गर्मा गर्म, और ठंडा नहीं अच्छा लगता। तो यहाँ पे मैं जीसू को खिला रही थी तो जीसू नहीं खा रहा था। और हम लोग ना अब क्या है कि तीनों लोग हम लोग इसी बेड पे ही बस आप लोग को 24 घंटा यहीं पे मिलेंगे। 24 घंटा नहीं, जीसू सोने के लिए सिर्फ आगे वाले रूम में जाता है, नहीं तो हम लोग यहीं पे रहते। ठंड बहुत है और आगे वाला रूम ना और भी ज़्यादा ठंडा ठंडा सा हो जाता है, तो बस इसीलिए। तो जीसू अभी यहाँ पे बैठा है और उसके बाद हम लोग आ गए किचन में कि जिया मैगी बनाएगी और साथ में मैं अपने लिए चाय बनाने जा रही थी, लेकिन सोची ना कि पहले बर्तन धो के हटा देते हैं। थोड़ा सा बर्तन था खाने होने का दोपहर में, और इनकी इवनिंग की शिफ्ट है तो दोपहर में ना मुझे टाइम ही नहीं मिला कि बर्तन धो लूँ, तो हल्का फुल्का है। और हम लोग के यहाँ गर्म पानी आता है तो सुबह शाम का कोई झमेला नहीं है, कभी भी आप बर्तन धो सकते हैं, तो इतना राहत है। तो बस बर्तन धो लेते हैं और उसके बाद फिर चाय बनाएंगे। साथ में जिया अपना मैगी बना रही है। मैगी में कुछ भी नहीं, बस वो पानी और मैगी मसाला और हल्का सा नमक डालेगी बस। तो उसके बाद चाय बनाएंगे। और अब क्या कहते हैं ना कि किचन में भी ज़्यादा देर आने जाने का मन नहीं करता है, क्योंकि अब ना वो वाला किचन देख कर आए ना जब से, तो ऐसा लगता है ना कि नए में चलो जाओ। और बहुत सारा चेंज हो गया है, बहुत सारा। इधर बीच हम लोग ना जब ये बोले कि लेट हो ही रहा है तो पूरा काम करा करा के तब जाएंगे, तो हम लोग डोर और जितना था सब कुछ चेंज करवा दिए, सब कुछ नया लग गया है, जाली भी नया लग गया है और बहुत सारा काम हुआ। पंखा भी अभी है कि नया ही लगेगा। आ, हम लोग पहले सोचे थे कि वो वाला जो पंखा है ना वो जमा करा देंगे और अपना पंखा लगा लेंगे, लेकिन जब वहाँ पे नया पंखा मिल रहा था और फिर यहाँ से लाओ वहाँ रखो, तो ये बोले कि जाने दो, जो पंखा जो लग रहा है ना उसी में हम लोग काम चला लेंगे। तो यहाँ पे देखिए, तो जीसू ना देखता ही तो कैमरे को ना तो वो छुपने लग <laughs> तो ये है, अभी जिया मैगी लेकर आएगी। और मैगी भी नहीं खा रहा था आज, उसका पता नहीं क्यों ना मूड ही नहीं उसका था कि वो कुछ खाए पिए, जबकि हम कितनी बार बोले कि मैगी खा लो मैगी खा लो, लेकिन मैगी नहीं खाया। देखिए मैं आके यहाँ उसको बोल रही हूँ कि मैगी खा लो, और इसको ये प्लेन वाली मैगी बहुत पसंद है, लेकिन आज उसका पता नहीं क्यों मन ही नहीं कर रहा था। तो ये देखिए जिया अपना मैगी लेके बैठ गई है, और वो ना आ, मीठा उसको पसंद है, यानी कि सॉस वॉस डाल वाल के खाती है, और मुझे प्लेन पसंद है, जीसू को भी सॉस नहीं पसंद है। तो यहाँ पे मेरी चाय भी बन गई है, अकेले चाय पी रहे हैं, और चाय इनके साथ ही पसंद है, जितना कि आप लोग को पता ही है, तो बस ये मैं बार बार बोलती हूँ। तो चलिए फिर आज का ब्लॉग यहीं पर एंड करेंगे। I hope कि बहुत दिनों बाद आप लोग को वीडियो मिला है, तो भरपूर प्यार दीजिएगा, लाइक कर लीजिएगा, शेयर कर लीजिएगा, जो नए आए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बाय बाय, अल्लाह हाफिज़, फिर मिलते हैं कल नए ब्लॉग के साथ।